This is lecture number fourth of capacitor और इस पार्ट में हम कुछ इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट सीखेंगे and the question based on those concept. पहले आप इस क्वेश्चन को करके देखिए। इसमें आपको बोला है कि ये आपके पास एक अरेंजमेंट गिवन है और इस एंड पे 2000 वोल्ट लगाया है और इस एंड को हमने अर्थिंग किया है। तो अर्थिंग जैसे ही करेंगे तो यहाँ का पोटेंशियल जीरो हो जाएगा, ठीक है। अब आप क्या कर सकते हैं, इस दोनों पॉइंट को कनेक्ट करते हुए एक बैटरी जोड़ सकते हैं, ऐसा कर सकते हैं। तो आपसे पूछा पोटेंशियल ऑफ ईच पॉइंट बताइए, तो पोटेंशियल ऑफ ईच पॉइंट बताना है तो ध्यान से सुनिए। सो, देखिए यहाँ 2000 वोल्ट है, यहाँ जीरो है, तो यहाँ भी जीरो होगा, यहाँ भी जीरो होगा। तो आपको पोटेंशियल ऑफ ईच पॉइंट बताना है। तो आप क्या करिए, पहले आप इसमें ये 2000 वोल्ट को डिवाइड करिए। तो डिवाइड करने का क्या तरीका है, पहले तो आप इसका इक्विवेलेंट निकालिएगा, इन दोनों सीरीज में है तो इसका इक्विवेलेंट 5, फिर इन दोनों पैरेलल है तो इसका इक्विवेलेंट हो जाएगा 15। तो आपको 2000 वोल्ट को डिस्ट्रीब्यूट करना है 5 और 15 में। तो डिस्ट्रीब्यूट करने का तरीका आपको पता है, V five is to V fifteen is equal to one upon five is to one upon fifty, LCM लेंगे 15, मल्टीप्लाई करेंगे थ्री इज टू वन, तो वी फाइव आ गया three upon four into two thousand और वी फिफ्टीन आ गया one upon four into two thousand, यानी कि यहाँ पे जो 5 फेराड के अक्रॉस जो ड्रॉप आएगा that will be 1500 volt, और इस पूरे के अक्रॉस जो ड्रॉप आएगा, इस पूरे के अक्रॉस जो ड्रॉप आएगा वो आएगा 500, यानी इसमें 500, इन दोनों मिलाकर के 500, और कैपेसिटर देखिए सेम वैल्यू है तो इसमें 250 और इसमें भी 250। तो एक बार आप क्या कर लिए कि सबका सब कैपेसिटर के अक्रॉस जो पोटेंशियल ड्रॉप है वो आपने कैलकुलेट कर लिया। तो अब आप क्या करिए, सारे पॉइंट का कर लीजिए। यहाँ 2000, तो इस पॉइंट का कितना हो जाएगा 500, इस पॉइंट का 500, इसके अक्रॉस 250, तो यहाँ 500 था, इसके अक्रॉस 250, तो यहाँ कितना हो जाएगा, हाँ वेरी नाइस, यहाँ 250 हो जाएगा, फिर यहाँ 250, फिर यहाँ 0, राइट। तो यहाँ पे कितना हो जाएगा, यहाँ पे हो जाएगा 0। तो ऐसे हम कर करके सारे पॉइंट का जो पोटेंशियल डिफरेंस है वो कैलकुलेट कर सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। देखिए क्वेश्चन में आपको क्या बोला है कि एक कैपेसिटर है, इसको हम चार्ज करते हैं वी वोल्ट बैटरी से, तो कैपेसिटर का कैपेसिटेंस सी है, तो वी वोल्ट से चार्ज किए। फिर हमने क्या किया, सेम कैपेसिटर को अब क्या करते हैं, सेम बैटरी से रिवर्स कनेक्शन कर देते हैं। यहाँ पॉजिटिव देखिए, यहाँ पॉजिटिव देखिए, तो रिवर्स कनेक्शन करते हैं। तो यहाँ अगर पॉजिटिव इधर था तो इस कैपेसिटर के इस प्लेट पे पॉजिटिव ये हो जाएगा और निगेटिव ये, और यहाँ रिवर्स हो जाएगा। तो आपसे पूछा है कि if battery is connected in reverse polarity, तो आपसे कुछ सवाल पूछा है। क्या सवाल पूछा है, ध्यान से सुनिए। आपसे पूछा है सबसे पहले charge flown in the loop, यानी इस लूप में कितना चार्ज फ्लो किया। तो देखिए पहले अगर पॉजिटिव प्लेट इधर था तो Q equal to C V होता है, तो अभी चार्ज कितना फ्लो किया, कैपेसिटर C, बैटरी का वोल्ट we, तो इस पे प्लस सीवी, इस पे माइनस सीवी, ठीक है। फिर जैसे ही हमने बैटरी का पोलैरिटी रिवर्स किया तो अब इस पे आ जाएगा माइनस सीवी और इस पे प्लस सीवी। तो देखिए पहले प्लस सीवी था, अब हो गया माइनस सीवी, तो कितना चार्ज फ्लो किया होगा जो माइनस सीवी हो गया? हाँ बिल्कुल सही बात है। तो टोटल चार्ज कितना फ्लो किया होगा? टू सीवी, तभी तो पहले प्लस था, प्लस सीवी था, अब माइनस सीवी हो गया। तो charge flow in the loop हो जाएगा सीवी माइनस माइनस सीवी, तो ये आ जाएगा टू सीवी। तो इतना चार्ज फ्लो किया। आप ऐसे भी कर लीजिए, अगर आपसे चार्ज पूछता है तो आप क्या करिए, इस प्लेट को पकड़िए, तो इस प्लेट में दोनों जो चार्ज है उसको ऐड कर दीजिए, आपके पास आंसर मिल जाएगा, ठीक है। चाहे यहाँ निगेटिव हो या पॉजिटिव हो कोई फर्क नहीं, इन दोनों को ऐड करिए, आपके पास टोटल चार्ज फ्लो आ गया। और आप पहले पढ़ के आते हैं, क्या पढ़ के आते हैं कि एक चार्ज को घुमाने में एनर्जी स्पेंड बैटरी करता है वी के बराबर। तो कितना चार्ज घुमा रहा है? टू सीवी। तो टू सीवी को घुमाने के लिए एनर्जी स्पेंड कितना होगा? टू सीवी इंटू बैटरी का वोल्ट, यानी एनर्जी स्पेंड आ गया टू सीवी स्क्वायर। अब देखिए अगर आप यहाँ पे चेंज इन पोटेंशियल एनर्जी निकालिए तो change in potential energy U final minus U initial, U final कितना हो जाएगा? देखिए वी है, सी है तो हाफ सी वी स्क्वायर, और you initial ये भी सेम है तो ये डेल्टा यू जीरो हो गया। और आपको मैंने बताया था कि जो बैटरी एनर्जी स्पेंड करता है तो दो काम में जाता है, एक तो चेंज इन पोटेंशियल एनर्जी और साथ में हीट। तो यहाँ change in potential energy zero है तो energy spend by battery heat, तो हीट जो इसमें रिलीज होगा बैटरी के पोलैरिटी को रिवर्स करने में वो आ जाएगा टू सी बी स्क्वायर के बराबर। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, अब क्या बोला, आपके पास कैपेसिटर सी है और इसको वी वोल्ट बैटरी से चार्ज करते हैं, तो ठीक बात है, इस पे इस प्लेट पे आएगा प्लस सी वी, इस प्लेट पे आएगा माइनस सी वी। अब क्या बोला कि बैटरी दुगुना कर देते हैं और बैटरी का पोलैरिटी रिवर्स कर देते हैं। तो अब आपसे कुछ सवाल पूछा, सुनिए। तो अगर पहले सीवी था तो बैटरी का पोलैरिटी रिवर्स करने से टू बी करने से ये माइनस टू सीवी हो जाएगा और ये प्लस टू सीवी हो जाएगा। इतना क्लियर है? तो पहले बोला है charge flown in the loop, तो मैंने आपको बताया था फर्स्ट प्लेट को पकड़िए, फर्स्ट प्लेट को पकड़िए और दोनों को ऐड करिए इररिस्पेक्टिव ऑफ द नेगेटिव या पॉजिटिव चार्ज। तो दोनों को ऐड करिए तो टू सीवी प्लस सीवी, तो charge flown on the loop आ जाएगा थ्री सीवी के बराबर। और एक कूलम चार्ज को फ्लो करवाने के लिए एनर्जी स्पेंड करता है बैटरी we, तो इतने कूलम चार्ज को फ्लो करवाने के लिए कितना होगा battery, energy spend by battery three CV into two V. अब यहाँ पे इंपॉर्टेंट है कि कौन सा पोटेंशियल लेंगे। देखिए आपने बैटरी सिनेरियो चेंज किया है ना, आपने सीन चेंज किया है, अब नया, नया टू वी वोल्ट का बैटरी लगा है तो यही तो एनर्जी स्पेंड करेगा, ये तो एग्जिस्ट में ही नहीं रहा, इसी को तो चेंज किए हैं, इसी को तो चेंज किए हैं। तो टू we अब यहाँ पे लेंगे Volt, three C V into two B, तो अब एनर्जी स्पेंड बाय बैटरी हो गया सिक्स सी बी स्क्वायर। तो ये टू बी आपको समझ में आना चाहिए, आप यहाँ पे वी नहीं ले सकते क्योंकि इसका तो वजूद ही नहीं रहा, इस सर्किट का वजूद ही नहीं रहा क्योंकि इसको इसमें कन्वर्ट कर दिए। डन। अच्छा, चेंज इन पोटेंशियल एनर्जी निकालिए, U final minus U initial. U final कितना होगा, हाफ सी टू बी का स्क्वायर, तो हाफ सी टू बी का स्क्वायर माइनस इनिशियल कितना है, हाफ सी बी स्क्वायर, तो यहाँ से आ गया three by two C V square. Done. अच्छा, एनर्जी स्पेंड बाय बैटरी को दो काम में यूज करते हैं, delta U plus heat. Delta U है three by two C V square और एनर्जी स्पेंड बाय बैटरी है सिक्स सी बी स्क्वायर, तो हीट कितना आया, इसको सब्सट्रैक्ट करिए तो हीट आ गया nine by two C V square. तो आपसे कुछ भी क्वेश्चन पूछ सकता है, जैसे एक बार जेईई मेंस में क्वेश्चन आया था, आपको बोला सेम सर्किट में heat produced divided by potential energy of capacitor का रेशियो बताइए, तो हीट प्रोड्यूस्ड तो आ गया nine by two C V square. अब यहाँ पे देखिए पोटेंशियल एनर्जी ऑफ कैपेसिटर पूछा है, चेंज इन नहीं पूछा है, तो चेंज पूछता तो हम ये यूज करते वैल्यू, ये वैल्यू यूज करते, पर यहाँ पे चेंज नहीं, पोटेंशियल एनर्जी ऑफ कैपेसिटर पूछा है, तो हम इस सर्किट का पोटेंशियल एनर्जी यूज करेंगे, that will be half C two V का स्क्वायर, तो इन दोनों का रेशियो लेंगे, आपके पास आंसर आएगा। अब आइए सबसे इंपॉर्टेंट इस, आ, टॉपिक का टॉपिक को डिस्कस करते हैं, इंपॉर्टेंट टॉपिक को डिस्कस करते हैं। इसमें क्या है, मान लीजिए आपके पास एक, आ, प्ले, आ, पैरेलल प्लेट कैपेसिटर है, एयर पैरेलल प्लेट कैपेसिटर है, तो आपको पता है इसका कैपेसिटेंस होता है A epsilon naught divided by D, yes और नो। अब देखिए इन दो प्लेट के बीच का डिस्टेंस है डी और प्लेट का एरिया जो है ये एरिया है ए। अब हम क्या करते हैं, इस एयर पैरेलल प्लेट कैपेसिटर में मसाला डालते हैं, मतलब मीडियम डालते हैं। तो मीडियम डालने का क्या तरीका हो सकता है, एक तो आप क्या कर सकते हैं, डिस्टेंस यानी इतना दूर मीडियम डाल दें, दो मीडियम डाल दीजिए डिस्टेंस को डिवाइड करके। एक आप क्या कर सकते हैं, एरिया को डिवाइड करके मीडियम डाल सकते हैं, राइट। तो मीडियम डालने के दो तरीके हैं, एक तो डिस्टेंस को डिवाइड करके और एक एरिया को डिवाइड करके मीडियम डाल सकते हैं। तो हम दोनों को डिस्कस करते हैं। तो मान लीजिए ये दो पैरेलल प्लेट कैपेसिटर था, ये दो प्लेट था, इसके बीच का टोटल डिस्टेंस था डी, राइट। और आप इसमें क्या कीजिए, डिस्टेंस को डिवाइड कर दिए, ये जो डिस्टेंस था इसको डिवाइड करके तीन मीडियम बढ़े, एक का, अ, dielectric constant E R one, E R two and E R three. तो याद रखिएगा जब भी आप पैरेलल प्लेट कैपेसिटर के बीच का डिस्टेंस डिवाइड करते हैं तो जितना में डिवाइड करते हैं, जितना मीडियम डालते हैं, उतना आपको कैपेसिटर बनाना है और सबको सीरीज में ज्वाइन करना है। याद रह जाएगा क्या बोला मैंने, पैरेलल प्लेट कैपेसिटर के बीच का डिस्टेंस को डिवाइड करके मीडियम डालते हैं तो जितना मीडियम डालेंगे उतना कैपेसिटर बनाना है C one, C two, C three, और उसको सीरीज में कनेक्ट कर देंगे। लेकिन अब देखिए ये दो पैरेलल प्लेट कैपेसिटर, दो प्लेट है। अब इसका एरिया था पूरा ए। अब हम क्या करते हैं, एरिया को डिवाइड करते हैं, तीन मीडियम डालते हैं। तो तीन कैपेसिटर बनाइएगा और एरिया को डिवाइड कर रहे हैं तो इन सबको आप क्या करिएगा, सीरीज में कनेक्ट कर दीजिएगा, सॉरी पैरेलल में कनेक्ट कर दीजिएगा। तो वापस सुनिए, डिस्टेंस डिवाइड किए तो सीरीज में कनेक्ट करना है, एरिया डिवाइड किए तो पैरेलल में कनेक्ट करना है। तो मान लीजिए आपके पास ये दो प्लेट है, आपने क्या किया, एक तो आपने ऐसे भर दिया, तो आपने डिस्टेंस डिवाइड किया, तो मान लीजिए यहाँ एप्सिलॉन आर वन, यहाँ एप्सिलॉन are to, और एक आपने क्या किया, ऐसे डिस्टेंस में डिवाइड कर दिया, राइट। तो ध्यान से सुनिए, तो ये आपने डिस्टेंस डिवाइड कर दिया, ऐसे करते हैं, इसको हटा देते हैं। तो एक तो आपने एरिया को डिवाइड कर दिया, तो ये मान लीजिए एप्सिलॉन आर थ्री है, और एक आपने डिस्टेंस में डिवाइड कर दिया, तो ये दो कैपेसिटर बनाएगा, और सिंस डिस्टेंस में डिवाइड किए तो ये दोनों सीरीज में आएगा, और इन दोनों का जो इक्विवेलेंट आएगा वो इसके साथ पैरेलल में आएगा, क्योंकि एरिया को डिवाइड किया हो जाएगा। अब देखिए क्वेश्चन करने का क्या प्रोसेस है उसको सीखते हैं। तो मान लीजिए आपके पास ये, अ, पैरेलल प्लेट कैपेसिटर है, दो प्लेट। अब देखिए आपने डिस्टेंस को डिवाइड किया है ना, एक का एप्सिलॉन आर वन, एक का एप्सिलॉन are to. तो डिस्टेंस को डिवाइड करते हैं तो एक ये कैपेसिटर बनाएगा, एक ये कैपेसिटर बनाएगा, दोनों सीरीज में आएगा, सी वन सी टू हमने सीरीज में लगाए। अब हम देखिए अगर एयर होता तो एयर के लिए कैपेसिटेंस होता है A epsilon naught divided by D. अब आप सी वन चेक करिए, सी वन का वैल्यू कितना आएगा, सी वन का वैल्यू एरिया कितना है, दोनों का एरिया सेम है, तो एरिया सेम है, एप्सिलॉन not और यहाँ एप्सिलॉन आर वन, और इसका डिस्टेंस कितना है डी बाई टू, तो डी बाई टू करेंगे तो ये आएगा। तो यहाँ से A epsilon naught divided by D को आप सी नॉट लिख सकते हैं, क्योंकि ये एयर में कैपेसिटेंस है, तो ये आ गया C one two epsilon R one C naught. Similarly C two निकाल सकते हैं, कैसे, इस फॉर्मूले को यूज करिए। एरिया इस कैपेसिटर का कितना है, ए एप्सिलॉन not और एप्सिलॉन आर टू डालेंगे और distance D by two D by two, तो A epsilon naught divided by D को सी नॉट लिखेंगे तो सी टू आ गया two epsilon R two C naught. अच्छा, सिंस ये दोनों क्या है, सीरीज में है, सीरीज में है तो आपको पता है सी इक्विवेलेंट निकालने का तरीका क्या होता है, C one C two upon C one plus C two, इन दोनों को मल्टीप्लाइड डिवाइडेड बाय ऐड करिएगा तो आपके पास ये आ जाएगा two epsilon R one plus N two epsilon R two divided by epsilon R one plus epsilon R two C naught. अब ध्यान से सुनिए, जो सी नॉट के आगे लिखा हुआ है, देखिए ये पूरा सी इक्विवेलेंट आ गया, पर आपसे कभी-कभी क्या पूछता है कि सी नॉट के आगे जो लिखा हुआ है इसको बुलाते हैं इक्विवेलेंट डाई इलेक्ट्रिक कांस्टेंट। तो आपसे दो क्वेश्चन पूछ सकता है, एक तो आपसे पूछ लेगा कि सी इक्विवेलेंट बताइए, तो आप पूरा आंसर लिखिएगा। अगर आपसे डाई इलेक्ट्रिक कांस्टेंट का इक्विवेलेंट पूछे तो आप ये आंसर लिख के आइएगा, सी नॉट मत लिखिएगा। अब देखिए क्या ये आपको मल्टीप्लीकेशन डिवाइडेड बाय डिवाइड, तो ये आपको कैसा मीन दिख रहा है, तो ये आपको हार्मोनिक मीन दिखेगा। तो आपसे डायरेक्ट क्वेश्चन पूछेगा कि ऐसे कैपेसिटर में मीडियम डाले तो बताइए कौन सा मीन मिल रहा है? तो आप देख सकते हैं यहाँ हार्मोनिक मीन मिल रहा है, ठीक है। तो सी नॉट के आगे जो कुछ भी लिखा हुआ है नेट डाइलेक्ट्रिक कांस्टेंट का वैल्यू होगा, और ये भी पूछता है कि ये कौन सा मीन होगा, राइट। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए। अब देखिए दो प्लेट है, अब क्या कर रहे हैं, दो मीडियम डाल रहे हैं, पर इस बार एरिया को डिवाइड कर रहे हैं। तो मैंने आपको बोला था कि अगर आप डिस्टेंस को डिवाइड करते हैं तो सीरीज कनेक्शन होगा, और अगर आप पैरेलल, सॉरी, अगर आप एरिया डिवाइड करते हैं तो आपके पास पैरेलल कनेक्शन मिलेगा, राइट। तो यहाँ देखिए दो कैपेसिटर बनाइएगा, दोनों को पैरेलली कनेक्ट कर दीजिए, ठीक है। अगर एयर होता तो A epsilon naught divided by D लिखते हैं, तो इसी के रेफरेंस में लिखना है। अब देखिए सी वन लिखिए, तो सी वन कैसे लिखेंगे, एरिया इसका है A by two epsilon naught into epsilon R one divided by distance इसका है डी, तो सी वन आपके पास इतना आ गया। और A epsilon naught divided by D को आप सी लिख सकते हैं, तो सी वन आपके पास आ गया epsilon R one divided by epsilon R one into C divided by two. Similarly C two लिखिए, तो सी टू लिखने के लिए एरिया इसका है A by two epsilon naught epsilon R two divided by distance है डी, तो यहाँ से सी टू आ गया epsilon R two divided by two. अब ये दोनों पैरेलल में है, तो पैरेलल में है तो आप इस दोनों को डायरेक्ट ऐड कर दीजिए, तो इन दोनों को डायरेक्ट ऐड करिएगा तो सी इक्विवेलेंट आपके पास आ गया इतना, ठीक है। अब आप ध्यान से सुनिए, सी के सामने जो भी कुछ लिखा हुआ है वो है रिजल्टेंट डाइलेक्ट्रिक कांस्टेंट का वैल्यू, और ये पूरा है सी इक्विवेलेंट का वैल्यू। अब आप देखिए ये कैसा मीन है, ये आपको अरिथमेटिक मीन दिख रहा होगा। तो आपसे तीन तरह से क्वेश्चन पूछ सकता है, या तो सी इक्विवेलेंट बताइए, या रिजल्टेंट डाइलेक्ट्रिक कांस्टेंट बताइए, या कौन सा मीन है वो मीन बताइए। तो ये अरिथमेटिक मीन है, ये भी ध्यान रखना आपको। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, अब क्या बोला, आपके पास दो प्लेट था, एक में क्या किए हम, डिस्टेंस डिवाइड कर दिए, एक में क्या किए, एरिया डिवाइड कर दिए। तो देखिए ये दो कैपेसिटर बनाएगा, और सिंस डिस्टेंस डिवाइडेड है तो ये दोनों क्या होगा, सीरीज में होगा, लिख दिए। और ये एरिया डिवाइड कर रहा है तो इस दोनों का रिजल्टेंट और इसके साथ वो पैरेलल में होगा, तो देखिए पैरेलल में, ठीक है। अब आप एयर का पहले लिख लीजिए A epsilon naught divided by, और फिर सी वन लिखना चालू करिए। तो सी वन क्या होगा, इसका area A by two epsilon naught और इसका एप्सिलॉन आर थ्री लेंगे डिवाइडेड बाय इसका डिस्टेंस कितना है डी बाई टू, तो डिस्टेंस लेंगे डी बाई टू, तो आपके पास सी वन आ जाएगा। तो देखिए सी वन और A epsilon naught divided by D को सी लेंगे तो सी वन आ गया। सिमिलरली आपके पास सी टू आ जाएगा, सेम इसी पे वैल्यू रख करके, तो सी टू आ गया इतना। और फिर आप सी थ्री निकाल लीजिएगा तो सी थ्री आ जाएगा। सी थ्री के लिए कैसे करेंगे, सी थ्री में एरिया है A by two, epsilon naught लिख देंगे और इसका एप्सिलॉन और फाइव और इसका पूरा डिस्टेंस कितना है डी, तो डिस्टेंस डी ही रहने देंगे और A epsilon naught divided by D को सी लिखेंगे तो यहाँ पे सी थ्री आ गया।
C one C two series में है तो सी इक्विवेलेंट निकालने का ये फॉर्मूला, क्योंकि रेजिस्टेंस का उल्टा चलता है, तो यहाँ से आ गया टू सी, और ये दोनों पैरेलल में है तो two C plus five by two C, तो आपके पास सी इक्विवेलेंट आ जाएगा। और अगर आपसे इक्विवेलेंट डायइलेक्ट्रिक कांस्टेंट पूछा तो सी के बाद जो भी लिखा हुआ है वो इक्विवेलेंट डायइलेक्ट्रिक कांस्टेंट आ जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, ये नीट में आया था। अब आपको क्या बोला, दो प्लेट है और दो प्लेट के बीच में हम चार मीडियम डाल रहे हैं। देखिए ध्यान से, ये सब जो मीडियम डाले हैं ये एरिया को डिवाइड करके डाले हैं। देखिए तो ये तीनों किसमें होगा, एरिया डिवाइड करेंगे तो ये तीनों तो हो जाएगा पैरेलल में। तो देखिए तीन कैपेसिटर तीनों पैरेलल में हम अटैच कर दिए, और ये इसके साथ में इसके रेस्पेक्ट में डिस्टेंस डिवाइड किए हैं तो के फोर जो होगा, सी फोर जो कैपेसिटर वो सीरीज में आएगा। डन। अच्छा ध्यान से सुनिए, अब आप सी वन लिखिए इसके लिए, किसके रेफरेंस में लिखिएगा, एयर के रेफरेंस में। तो इस मीडियम के बारे में बात करिए तो इस मीडियम के लिए एरिया ए बाई थ्री, ठीक है, एप्सिलॉन not और इसका के वन लिखेंगे और इसका डिस्टेंस डी बाई टू, तो सी वन कितना आ गया, और A epsilon naught divided by का सी के लिखेंगे तो सी वन आ गया two by three K one into C. Similarly C two को भी लिख सकते हैं क्योंकि एरिया और डिस्टेंस सेम है, एरिया डिस्टेंस सेम है, सिर्फ यही तो चेंज कर रहा है, एप्सिलॉन आर के जगह पे तो चेंज कर रहा है, तो सी टू आ गया two by three K two, K two into C और सी थ्री आ गया, तो ये तीनों आ गया। अब ये तीनों क्या है, ये तीनों क्या है, एरिया डिवाइड कर रहे हैं तो ये तीनों पैरेलल में, तो पैरेलल में इसको डायरेक्ट ऐड करेंगे, तो डायरेक्ट ऐड करेंगे तो इसको देखिए C one C two C three को डायरेक्ट ऐड किए तो आपके पास ये आंसर आया। डन। अच्छा अब इसके बारे में बताइए, सी फोर, सी फोर कैसे लिखिएगा, अगेन इस फॉर्मूले से, इसका एरिया अब कितना है, पूरा एरिया, पूरा एरिया ए है, एप्सिलॉन not और इसका के फोर और डिस्टेंस इसका है हाफ, तो डिस्टेंस इसका हाफ डालेंगे तो सी फोर आ गया टू के फोर इंटू सी। ठीक है, अब देखिए ये और ये आपस में क्या है, सीरीज में, तो सीरीज के लिए क्या लिखते हैं, one upon C equivalent is equal to one upon C one plus one upon C two, तो one upon C equivalent, C equivalent क्या होगा, अगर मान लेते हैं आपको बोला कि पूरे प्लेट में एक मीडियम भरे जो सबका इक्विवेलेंट है के, उसको के बोलते हैं, और सी ओरिजिनल जो है डिवाइडेड बाय सी फोर ये आ गया प्लस ये इसका है ये, तो इसको वैल्यू डालेंगे तो आपके सब में के में रिलेशन आ जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, ये आईआईटी में आया था। आपको बोला दो प्लेट के बीच में हम क्या करते हैं, एक मीडियम डालते हैं जिसका एप्सिलॉन आर फोर है और एक मीडियम डालते हैं इस पूरे में जिसका एप्सिलॉन आर टू है।
तो अब आपको इसको डिवाइड करना बहुत जरूरी है, क्योंकि इसको डिवाइड करिएगा तभी आप क्वेश्चन सॉल्व कर सकते हैं, राइट। इसको डिवाइड करते हैं। देखिए एक में तो एप्सिलॉन आर गिवन है, ये एरिया डिवीजन है, तो ये हमको पक्का है कि ये बेसिकली कहाँ आएगा, हाँ ये पैरेलल कनेक्शन में आएगा क्योंकि एरिया डिवीजन। अब इस पूरे इलाके में एप्सिलॉन आर टू है, तो हम क्या करते हैं, इसको ऐसे कट करेंगे, ऐसे मत कट कर दीजिएगा, ऐसे कट करेंगे। तो ऐसे कट करेंगे तो जैसे ही ऐसे कट करेंगे तो एक ये मीडियम एक ये मीडियम, दोनों का मीडियम सेम है तो कैपेसिटेंस सेम ही होगा। अब ध्यान से सुनिए, ये दोनों जब कैपेसिटर बनाएगा तो डिस्टेंस को डिवाइड कर रहा है तो ये दोनों किसमें होगा, हाँ ये दोनों सीरीज में होगा। तो मान लीजिए इसको बुलाते हैं सी वन, इसको बुलाते हैं सी टू, तो C one C two series में, और इसका इक्विवेलेंट और ये एरिया को डिवाइड कर रहा है तो ये दोनों पैरेलल में, तो सी थ्री इस दोनों के इक्विवेलेंट का पैरेलल। अब क्या करिए, एयर का लिखिए और इसके रेस्पेक्ट में C one C two C three लिख डालिए। तो आइए सी वन लिखते हैं। तो सी वन कैसे लिखेंगे, एरिया इसका कितना है A by two, epsilon naught, और इसका एप्सिलॉन आर है टू, और डिस्टेंस इसका कितना है डी बाई टू, और A epsilon naught divided by D को सी लिखेंगे तो सी वन आ गया टू सी, और सिमिलरली सी थ्री भी कितना आएगा, सी थ्री आपको निकालना पड़ेगा क्योंकि यहाँ जो है डिस्टेंस पूरा लेंगे डी, तो सी थ्री कैसे लिखेंगे, ए एरिया इसका कितना है half A by two, epsilon naught इसका एप्सिलॉन आर है टू और डिस्टेंस पूरा लेंगे डी, और A epsilon naught divided by D को सी लिखेंगे तो सी थ्री आ गया सी, सी वन आ गया two C. Similarly C two निकाल सकते हैं, सी वन सी टू क्या है सीरीज में, तो सीरीज में है तो इसको ऐसे सॉल्व करेंगे C one C two upon C one plus C two, ये पैरेलल में है तो इसको ऐड करेंगे तो आपके पास आंसर आएगा। बस आपको यही सोचना है कि डिवाइड कैसे कर रहे हैं। अगर डिस्टेंस डिवाइड कर रहे हैं तो वो सीरीज में होगा, एरिया डिवाइड कर रहे हैं वो पैरेलल में होगा, और इसके रेस्पेक्ट में सबका कैपेसिटेंस लिखिए और जितना है उसको सॉल्व कर लीजिए। नेक्स्ट हम क्या करते हैं, मल्टीपल कैपेसिटर की बात करते हैं। देखिए नॉर्मली हम पढ़ते आते हैं कि कैपेसिटर में दो ही प्लेट होता है, अगर एक से ज्यादा प्लेट हुआ तब कितने कैपेसिटर बनेंगे और क्या-क्या क्वेश्चन पूछता है वो सुनिए। मान लीजिए आपको ये अरेंजमेंट लिख के दे दिया, चार प्लेट है और चार प्लेट पे पहले आप क्या करिएगा, डायरेक्ट हम सॉल्व करते हैं इसको। पहले आप नंबर करिए, नंबरिंग करिए, वन टू थ्री फोर, चार प्लेट है, और आपको क्वेश्चन में बोला वन थ्री प्लेट को हमने ऐसे ज्वाइन किया है और टू फोर प्लेट को ऐसे हमने ज्वाइन किया है और बैटरी से कनेक्ट करके रखे हैं वी वोल्ट से, राइट। अब देखिए आपको क्या करना है, कैसे करना है, ध्यान से सुनिए। आपको क्या करना है, सबसे पहले तो नंबरिंग कर लीजिए, फिर आप चेक करिए कौन सा प्लेट कनेक्टेड है। तो देखिए कौन सा प्लेट कनेक्टेड है, वन और थ्री प्लेट कनेक्टेड है, तो एक पॉइंट तो हम यहाँ चूज करेंगे वन थ्री प्लेट वाला, और एक पॉइंट चूज करेंगे टू फोर, क्योंकि ये दोनों कनेक्टेड है, तो टू फोर पॉइंट, ठीक है। अब आप चेक करिए, पॉइंट बना लिए। अब आप आइए ऊपर से नीचे, तो ऊपर से नीचे आइएगा तो ये दोनों एक कैपेसिटर बनाएगा वन और टू, तो यहाँ पे आ, इन दोनों पॉइंट के बीच में एक कैपेसिटर आया वन और टू वाला, अब देखिए नंबरिंग भी इंपॉर्टेंट है। ये जो कैपेसिटर के दो प्लेट हैं, इस प्लेट में ये पहला प्लेट कहाँ से आएगा? वन टू कैपेसिटर बनाएगा तो इसमें पहला प्लेट कहाँ से आएगा? यहाँ से वन, और टू कहाँ से आएगा? यहाँ से। तो ये प्लेट वन हो गया, ये प्लेट टू हो गया। सिमिलरली टू थ्री जाइए तो टू थ्री इस दोनों पॉइंट के बीच में है, तो यहाँ पे अगेन एक कैपेसिटर बनाइए टू थ्री प्लेट वाला। अब देखिए इस पॉइंट से तो थ्री आएगा, तो यहाँ से इस प्लेट का नाम रखेंगे थ्री और इस प्लेट का नाम रखेंगे टू, तो यहाँ एक और कैपेसिटर। फिर एक और कैपेसिटर आएगा थ्री फोर वाला, सेम पॉइंट के बीच में, तो थ्री फोर वाला, तो यहाँ से आएगा थ्री, यहाँ से आएगा फोर। इतना समझ में आया? ठीक है। अब देखिए तीन कैपेसिटर, इसका हमने इक्विवेलेंट बना लिया। तीन कैपेसिटर, तीनों का सी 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 पैरेलल में है, तो सी इक्विवेलेंट आ जाएगा थ्री सी। अब आप हर एक प्लेट पे चार्ज की बात करिए, तो प्लेट नंबर वन देखिए इन दोनों पॉइंट सबका जो पोटेंशियल डिफरेंस होगा वो वी के बराबर होगा, क्योंकि सब पैरेलल में है। तो इस प्लेट का जो, इस प्लेट पे जो चार्ज होगा Q equal to C V, capacitance है सी, वोल्टेज है वी, तो इस प्लेट पे चार्ज क्या होगा? प्लस सी वी, क्योंकि ये बैटरी के पॉजिटिव एंड से कनेक्टेड है। इधर वाला, इस साइड वाला सब पॉजिटिव, इस साइड वाला सब नेगेटिव। और प्लेट नंबर टू पे माइनस सी वी, तो प्लेट नंबर वन पे plus C V, plate number two पे माइनस सी वी. फिर यहाँ देखिए कौन सा प्लेट है, plate number three, plate number two, तो प्लेट नंबर थ्री पे प्लस सी वी और प्लेट नंबर टू पे माइनस सी वी, क्योंकि इसके बीच का भी पोटेंशियल डिफरेंस we होगा। तो प्लेट नंबर थ्री पे कितना चार्ज हो गया? सी वी, और टू प्लेट पे देखिए यहाँ है माइनस सी वी और यहाँ था माइनस सी वी, तो प्लेट नंबर टू पे टोटल चार्ज कितना हो गया? माइनस टू सी वी, आपको ऐड करना है। सिमिलरली यहाँ प्लेट है थ्री, यहाँ प्लेट है फोर, तो प्लेट नंबर फोर पे चार्ज हो जाएगा माइनस सी वी, पर प्लेट नंबर थ्री पे चार्ज होगा प्लस सी वी प्लस सी वी, दोनों का कंसीडर साथ में करेंगे तो यहाँ आ जाएगा प्लस टू सी वी। तो ऐसे सॉल्व करना है। नेक्स्ट एक और बार सीखिए, आपके पास देखिए ऐसा अरेंजमेंट गिवन है और we volt का बैटरी लगाए हुए हैं। तो देखिए दो पॉइंट आपको कंसीडर करना है, एक तो वन फोर पॉइंट क्योंकि ये दोनों कनेक्टेड है, तो ये देखिए वन फोर पॉइंट, और एक टू थ्री पॉइंट कनेक्ट करना है, ठीक है। अब आप ऊपर से नीचे आइए, नंबरिंग कर लिए, ऊपर से नीचे आइए, वन टू ये एक कैपेसिटर बनाएगा, तो देखिए वन और टू ये कैपेसिटर बनाएगा। इस कैपेसिटर प्लेट का नंबर दीजिए, इधर से आएगा वन, इधर से आएगा टू, तो ये प्लेट वन, ये प्लेट टू। फिर देखिए टू थ्री बनाएगा क्या कैपेसिटर? नहीं, टू थ्री प्लेट तो आपस में ज्वाइन है, ज्वाइन है तो इन दोनों का पोटेंशियल सेम हो गया, तो ये तो एक ही कंडक्टर बनाएगा, पर कैपेसिटर के लिए दो कंडक्टर चाहिए, तो टू थ्री जो है वो कैपेसिटर नहीं बनाएगा। फिर थ्री फोर पे आइए, थ्री फोर हाँ अलग अलग इसके पोटेंशियल है, तो थ्री फोर एक कैपेसिटर बनाएगा दोनों पॉइंट के बीच में, तो इसका नंबरिंग करिए कौन सा प्लेट, तो यहाँ से आएगा फोर और यहाँ से आएगा थ्री, तो ये प्लेट हो गया फोर, ये प्लेट हो गया थ्री। वी वोल्ट बैटरी से, तो इसके अक्रॉस भी वी वोल्ट, इसके इसके अक्रॉस भी वी वोल्ट, सब प्लेट का चार्ज लिखिए, तो प्लेट वन का charge Q equal to C V लिखिएगा, तो सी इंटू we क्योंकि ये बैटरी के पॉजिटिव एंड से कनेक्टेड है, और ये माइनस सी वी, और सिमिलरली ये प्लस सी वी, ये माइनस सी वी।
राइट। तो देखिए वन टू थ्री फोर सब अलग-अलग प्लेट है, तो सब प्लेट पे जो चार्ज होगा according to sign plus C V minus C V plus C V minus C V, और सी इक्विवेलेंट कितना आएगा, दोनों पैरेलल में है तो टू सी के बराबर। आइए एक बार और सीखिए। आपके पास ऐसे चार प्लेट हैं, सबसे पहले नंबरिंग कर लिए, और वन फोर प्लेट कनेक्टेड है और टू थ्री फोर प्लेट जो है वो एक बैटरी से कनेक्टेड है जिसका वोल्ट we है। तो अब आप क्या करिए, यहाँ देखिए कितने पॉइंट हैं, यहाँ देखिए ये दो अलग-अलग पॉइंट है क्योंकि बैटरी से कनेक्टेड है, और एक ये सिंगल पॉइंट है। तो कितने पॉइंट हुए, एक दो तीन पॉइंट हुए। तो तीनों पॉइंट को पहले आपको ड्रॉ करना है। तो जो बैटरी से कनेक्टेड है उसको आप एंड पॉइंट बना दीजिए, तो टू थ्री को आप एंड पॉइंट बना दीजिए, तो टू और थ्री को आपने एंड पॉइंट बनाया, और जो वन फोर पॉइंट है उसको आप बीच में डालिए, वन फोर पॉइंट को बीच में डालिए। अब आप आइए ऊपर से नीचे, ऊपर से नीचे आइएगा, एक कैपेसिटर बनेगा वन टू के बीच में, तो वन टू के बीच में एक कैपेसिटर बनेगा। तो देखिए यहाँ है वन, यहाँ है टू, यानी कि ये कैपेसिटर बना वन टू के बीच में, इस प्लेट का नाम वन, इस प्लेट का नाम टू। सिमिलरली और नीचे आइए तो यहाँ टू थ्री प्लेट एक कैपेसिटर बनाएगा, तो टू थ्री पॉइंट कहाँ है, यहाँ, तो इसके बीच में एक कैपेसिटर, यहाँ से आएगा टू, यानी इस प्लेट का नाम टू और इस प्लेट का नाम थ्री। फिर थ्री फोर एक, अ, दो प्लेट मिलकर के एक कैपेसिटर बनाएगा, तो थ्री फोर पॉइंट कहाँ है, ये थ्री पॉइंट, ये फोर, तो यहाँ बनेगा थ्री फोर, यहाँ से आएगा फोर, यहाँ से आएगा थ्री, तो इस प्लेट का नाम फोर, इस प्लेट का नाम थ्री। अब आप सब पे आप चार्ज लिखिए। तो देखिए अगर ये वी वोल्ट का बैटरी कनेक्टेड है, क्योंकि वी वोल्ट का बैटरी टू थ्री पॉइंट के बीच में कनेक्टेड है, तो ये, ये सब पॉजिटिव प्लेट हो गया, ये सब पॉजिटिव प्लेट हो गया। तो देखिए इन दोनों कैपेसिटर के बीच का जो पोटेंशियल डिफरेंस होगा वो होगा वी, और सिमिलरली इसमें भी होगा वी, क्योंकि इस, ये दोनों आपस में सीरीज में है और ये इसके साथ पैरेलल में है। तो यहाँ तो आ जाएगा इस, अ, कैपेसिटर के अक्रॉस जो ड्रॉप आएगा वो वी, तो इस प्लेट पे जो चार्ज आएगा वो आएगा प्लस सी वी क्योंकि पॉजिटिव एंड से, और इस पे माइनस सी वी। पर इन दोनों के साथ में आएगा वी, पर एक पे आएगा we by two, ठीक है, एक पे आएगा we by two. तो इस प्लेट पे चार्ज कितना हो जाएगा, plus C V by two क्योंकि पॉजिटिव प्लेट, और इस पे आ जाएगा minus C V by two. Similarly इस पे प्लस सी वी बाई टू और इस पे minus C V by two, ठीक है। और अगर कोई दो प्लेट सेम आ रहा है, जैसे फॉर एग्जांपल देखिए यहाँ पे ये प्लेट है सेकंड, ये प्लेट है सेकंड, तो इस पे प्लस सी वी बाई टू, इस पे सी वी, तो दोनों को आप ऐड करिएगा, तो प्लेट नंबर टू पे कितना चार्ज होगा टोटल इतना, डन। तो ऐसे अगर कोई सेम है, जैसे ये थ्री प्लेट और थ्री प्लेट सेम है, तो इस पे minus C V by two और इस पे माइनस सी वी, तो इस पे माइनस सी वी बाई टू, इस पे माइनस सी वी बाई टू, तो आप दोनों को ऐड करिएगा। और अगर आपसे बोल दे कि मैक्सिमम कैपेसिटेंस चाहिए आपको, कितना चाहिए, मैक्सिमम कैपेसिटेंस चाहिए, तो मैक्सिमम कैपेसिटेंस चाहिए तो आपको कितना प्लेट लगाना पड़ेगा, एक तो ये क्वेश्चन पूछता है। दूसरा मैक्सिमम कैपेसिटेंस के लिए कैसे आप प्लेट को कनेक्ट करिएगा, ठीक है। तो मैक्सिमम याद रखिएगा, मैक्सिमम कैपेसिटेंस के लिए प्लेट को आप अल्टरनेट कनेक्ट करिएगा, ठीक है। So if alternate plates are connected तो आपको कैपेसिटेंस मैक्सिमम मिलता है, और अगर एन प्लेट है मान लीजिए आपके पास आठ प्लेट है तो मैक्सिमम कैपेसिटेंस के लिए आठ माइनस वन यानी कि सात प्लेट आपको लगाना पड़ेगा। सॉरी, आठ प्लेट है तो आठ प्लेट है तो आपको पूछा मैक्सिमम कैपेसिटेंस लाने के लिए कितना कैपेसिटर बनेगा, तो आठ माइनस एक सात कैपेसिटर बनेगा और सात कैपेसिटर में आपको अल्टरनेट अरेंजमेंट करना पड़ेगा। कैसे? One two three four five six seven. तो अल्टरनेट अरेंजमेंट मतलब एक प्लेट को थर्ड से जोड़िएगा, थर्ड को फाइव से, फाइव को सेवन से, और फिर टू फोर को और फोर सिक्स से। तो अल्टरनेट कनेक्शन और नंबर ऑफ प्लेट अगर आठ है तो सात कैपेसिटर बनेगा जो मैक्सिमम आपको कैपेसिटेंस देगा। सो एन प्लेट से कितने कैपेसिटर बनेंगे? हाँ, एन माइनस वन। मैक्सिमम चाहिए तो अल्टरनेट अरेंज करेंगे। ये जेईई मेंस में क्वेश्चन आया था। जैसे आप इस क्वेश्चन को देखिए, एक दो तीन चार, चार प्लेट है तो सबसे पहले नंबरिंग करिए वन टू थ्री फोर, फिर देखिए वन थ्री प्लेट कनेक्टेड है और टू फोर अलग अलग पॉइंट है, तो आपके पास तीन पॉइंट हो गए, टू फोर और वन थ्री पॉइंट। तो टू फोर को आप एक्सट्रीम में ले जाइए और फिर वन थ्री पॉइंट को आप यहाँ बीच में लगा दीजिए। फिर आप आइए ऊपर से नीचे, एक कैपेसिटर यहाँ बनेगा वन टू पॉइंट के बीच में, तो ये टू पॉइंट ये वन, तो यहाँ एक कैपेसिटर बनेगा, इस प्लेट का नाम वन, इस प्लेट का नाम टू। फिर टू थ्री बनेगा, तो टू थ्री कहाँ है, टू और थ्री, तो यहाँ पे एक कैपेसिटर बनेगा, इस प्लेट का नाम टू, इस प्लेट का नाम थ्री, क्योंकि यहाँ से थ्री आएगा। फिर थ्री फोर, तो थ्री फोर कहाँ है, ये थ्री ये फोर, तो यहाँ एक कैपेसिटर बनेगा, ये दोनों पैरेलल में, तो पैरेलल में तो टू सी और ये सीरीज में तो two C into C divided by two C plus C, तो आपके पास आंसर आएगा। अब देखिए आपके पास छह प्लेट है, पहले नंबरिंग करिएगा, वन और चार प्लेट जुड़ा हुआ है, तीन और छह प्लेट जुड़ा हुआ है, और ये दो अलग पॉइंट, यानी आपके पास चार पॉइंट है। चार पॉइंट कैसे ड्रॉ करना है यही इस क्वेश्चन में कैच है। पहले टू थ्री टू और फाइव पॉइंट को अलग करके लिख लीजिए, टू और फाइव पॉइंट को अलग करके लिख लीजिए, और वन फोर और थ्री सिक्स पॉइंट को आप ऊपर नीचे ड्रॉ करिए, और फिर आप ऊपर ऊपर आइएगा according to the plate number लिखिए, तो आपको व्हीटस्टोन ब्रिज बनेगा, बीच वाले को नेग्लेक्ट, ऊपर करके सॉल्व कर लीजिएगा।